नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मनमिंदर और मेरे शेडल पे आप सभी लोगों का बजब स्वागत हैं मैं सभी का खेर्मदम करती हूं दोस्तों सभी को बदा है कि पती-पत्नी का जो रिष्टा होता है वो विश्वास का रिष्टा होता है प्यार का रिष्टा होता है और निभाने का रिष्टा होता है लेकिन कई बार ये रिष्टे खोड़ में पहुँच जाते हैं और वजह बहुत सारी होती है एक वज़े ये भी है कि पती और पत्नी एक दूसरे को सेक्स करने के लिए इंकार नहीं कर सकते 36 गर्ड हाई कोट ने एक पती पत्नी के मामले में ये फैसला सुना दिया है और कहा है कि पती और पत्नी एक दूसरे से सेक्स करने के लिए इंकार नहीं कर सकते इसे कुरूरता के बराबर माना जाएगा वैसे सेक्स हमारा पड़ा नीजी मामला है ऐसे में कोट इसे कुरूरता से कैसे जोड़ के देखता है ये भी समझने की बात है इस मामले में पत्नी अपने पती को मोटा भद्धा और बेकार समझती थी पिछले दस साल से दोनों के बीच शारीक समंध नहीं थे पत्नी के साथ भी पत्नी रही रहती थी और पत्नी मानसिक तोर पे काफी अपने आपको बुरा फील कर रहा था प्रताडिक फील कर रहा था और ये जो पत्नी हैं एनम मिश्रा बिलासपुर के रहने वाले हैं इन लोगों की शादी जो है जो शादी का मैटर कोर्ट में जाता है ये शादी 25 नमबर 2007 को होती है पत्नी महके में रह रही थी और तलाक लेने के लिए एनम मिश्रा ने फैमली कोर्ट में अपनी अर्जी लगाई अर्जी में ये कहा गया के शादी के कुछ महीने तक पत्नी सस्राल में रही बाद में मायके शले गई फैमली कोर्ट में पती की जाची का खारीज हो गई तो उसने है अपील की बिलासपुर है कोर्ट के जस्टिस पी सेम कौशी और जस्टिस पीपी साहू की बेंच ने पूरे मामले को सुना और हाई कोट पती पत्नी के बहानों को सुनने के बाद ये पाता है कि दोनों के बीच 2010 से ही शारेडिक संबंद नहीं थे पत्नी अपने पती को बच्शूरत मानती थी अब कोट को अपना फैसला सुनाना था सो उसने सुनाया पती या पत्नी अमिन जो कोट ने फैसला सुनाया वो यह था कि पत्नी एक दूसरे के साथ सेक्स करने से इंकाल नहीं कर सकते अगर ऐसा किया गया तो इसे क्रूरता के बरा पिंदेड लाइफ के लिए शैक्स बहुत जरूरी है इसे कर पती के साथ करूरता की मुठेव कि अब एक और पॉइंट है कि शादी में कुरूरता किस अधार पर तेह की जाती है तो दोस्तों फिजिकल रिलेशन ना रखने के एक तरफा फैसला अगर पती या पत्नी लेते हैं तो इसे कुरूरता माना जाएगा जैसा कि कोड ने कहा है किसी एक ने अकिले ये फैसला ले कि शादी के बाद बच्चा नहीं चाहिए तो ये भी एक तरह से कुरूरता ही है दोनों की वीच इतना तरह है कि साथ ना रह सकें और लंबे समय तक एक दुसरे से नराजगी और फ्रस्टेश्ट हैं तो गाड़ी आगे नहीं सेर सकती लगातार आरोप लगाना इंसल्ट कर एक दुसरे के जानकारी के बिना पती या पत्नी का स्ट्रेलाइशन कराना एक तरीके से मतलब किसी भी काम में रजाबंदी नहीं तो ये भी एक तरह की कुरूरता ही मानी जाएगे अपनी खुशी के लिए एक दूसरे को टॉचर करना भी कुरूरता है मौजूदा मामले में पती ने तलाग के लिए अरजी लगाई तो पत्नी नहीं तो अब ये समयना जरूरी है कि किन बातों के अधार पे पती या पत्नी एक तरफा तलाग की मांग कर सकते हैं दोस्तों यहां आपके लिए ध्यान देने की बात है इश्वर करें कि आपको कभी इसकी जरूरत ना पड़े इसकी तलाग की लेकिन चीजों की जानकारी होना जरूरी है पती या पत्नी एक दूसरे को दोगा दे करके किसी तीसरे से संबंद बनाए तो कोट में अगल सबू पेश हो जाते हैं तो तलाग ले सकते हैं पत्नी या पत्नी में से कोई भी एक शारीरिक या मानसिक इंसा का दोशी हो तो अराम से तलाग मिल सकता है शादी होने के बाद अगर पत्नी दो साल से ज्यादा समय से साथ नहीं रहे हैं ये एक तरफा तलाग हो सकता है और शादी के बाद धरम परिवर्तन के लिए मजबूर करना भी तलाग का एक रीजन बन सकता है। अगर दोनों में से कोई एक सन्यास ले ले ऐसा बहुत कम होता है। लेकिन अगर दोनों में से कोई कोई एक संज्यास ले ले यानि कि वो अपने परिवार को अत्याक करके सन्यासी हो जाए तो दूसरा पार्टनर तलाक लेने के लिए अपलाई कर सकते हैं कोई एक पार्टनर साथ साल से गायब हो चुका है और दूसरे को उसके जीरे बनने की कोई खबर नहीं है उस हलत में भी तलाक लिया जा सकता है, अच्छा कोई गंभीर शारीविक बिमारी जैसे एड्स, कुछ रोग या कोई और ऐसा गंभीर रोग हो, ऐसी इस्तिती में भी पार्टनर तलाक ले सकता है, अब एक जो आजकल बहुत कॉमन हो रहा है गरों में, कि जबरदस्ती रिलेशन्शिप बना जबरदस्ती संबंद बनाना, क्या ठीक है? तो कोट इसमें ये कहता है कि पती हो या पत्नी, दोनों ही शारीरिक संबंद का दवाब एक दूसरे पर नहीं राज सकते हैं, चुकि हमारे देश में पत्ती को पत्नी पर हग जताने की इजाजत समाजिक तोर्पे मिली है, इसलि अब आपका ये भी जानना जरूरी है कि जब पत्नी से पती जान भूच कर उसकी इच्छा के खिलाब जा करके सक्स करता है, तो उसे मेरिटल रेप कहते हैं. अब ये कितनी तरीके के होते हैं, मेरिटल रेप, तो ये भी जान लेते हैं लगे हातों, पत्नी को जोड़दसी से से सेक्स करने के लिए मजबूर करना, पत्नी के साथ उसकी इच्छा के बिना सेक्स करके उसे मानना, पीटना, या जबदसी सेक्स करने के साथ साथ उसका व इसकी खबरें, इसकी सूचनाय मिल रही हैं कि जबरदस्थी सेक्स करना और उसके बाद उसका वीडियो बनाना. ऐसी अगर इस्तिती बनते ही हैं तो यह भी एक तरह से मेरिटल रेप है. और शादी के बाद पत्नी से जबरदस्थी सेक्स करना कानूनी अपराद नहीं है. इसके लिए किसी तरह की सजा या जुर्माना का प्रावधान भी नहीं है. फिलाल दिल्दी हाई कोट में मेरिटल रेप को अपराद खोशित करने के मामले में एक सुलवाई चल रही है. इस समंद में केंदर ने अपना रुख साफ करने के लिए कोट से समय मागा हुआ है. यह वो चीजें हैं जो खर में घर के बर्व के साथ या फिर पति-पत्नी के आपसी बातचीत, संबाद और सुझ-बूच के साथ हल हो सकते हैं. यह वो चीजों का मैंने जिक्री किया है जिनको जब चीजें बहुत खराब हो जाती हैं तो कोट में ले जाया जाता है. तो इसमें कोट ने अपने नियम बनाए हुए हैं जो मैंने आपसे शेयर किये लेकिन दोस्तों अब आपज़ों जिसके मैं यह कहना चाहूंगे कि यह सब मसले ऐसे होते हैं कि इनको घरों में सौल्व किया जा सकता है. आप किसी से अपनी कॉंसलिंग करा सकते हैं आपके धर में बड़े हैं तो आप उनकी राय लीजे आपके दोस्त हैं उनकी राय लीजे कोट में जाने से पहले हैं. और सब की अरजाबंदी से ही सारी बाते ठीक होती हैं यह आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं जब चीजें खराब होती हैं तभी कानून का सहारा लिया जाता है तो अच्छा यह है कि ग्रिश्ती जो है प्यार से चले समझदारी से चले लेकिन बहुत बार ऐसा नहीं हो पाता बहुत सी इसे छटलताइं जो है रिलेशन्सिप में अचानक orie से आजाती हैं एक ऐसे में आपको यह जो कंटेंट है आप के सामने लाने का मेरा मकसद यही था कि आपको जानकारी रहे आप अवेरRE महिलाएं भी अवेर रहें और पुरुष भी अवेर रहें कि अगर कहीं कोई प्रॉब्लम आती है तो आप किस तरीके से कोट में कि सहायता ले सकते हैं अब जैसे यह पूरा मामला है इसमें पती जो है अपनी पत्नी की कुरुलता का दंश जेल रहा था कैर कैसा लगा आपको यह कंटेंट आप मुझको अपनी डाए मेरे कॉमेंट बॉक्स में ज़रू डॉक कीजेगा मैं फिर मिलतूं आपसे किसी और कहानी के साथ किसी और खबर के साथ किसी और किसे के साथ तब तक आप अपना और अपनों का ばいżplace ER ég al झाल झाल